बच्चों, जय हिंद। आज का हमारा टॉपिक है देसी दवाई, जिसका कि आज अपन भाग तीसरा देखेंगे। हमारे साहित्यकारों ने कुछ ऐसी रचनाएँ की हैं अपने अनुभव के आधार पर कि कई जो रोग होते हैं या हमारा जीवन मान कैसा होना चाहिए या हम हमारे रोग जो है कैसे ठीक कर सकते हैं। तो इसका एक प्रचार प्रसार करने के लिए इन्होंने कुछ ऐसे कहावतों का, मुहावरों का सहारा लिया हुआ है। तो उसी तरह के कुछ मुहावरे जो है या कहावत जिसे हम कह सकते हैं, वो मैंने कुछ संग्रह की हुई है तो उसमें से मैं आपको कुछ बताता हूँ उसमें से देखिए। तो सबसे पहली जो है संदेश देखिए कौन सा है, रक्तचाप बढ़ने लगे मत सोचो भाई, सौगंध राम की खाई के तुरंत छोड़ दो चाय। यानी अगर आपका रक्तचाप बढ़ता है, रक्तचाप यानी क्या, ब्लड प्रेशर, अगर ब्लड प्रेशर बढ़ने लगता है हाँ, तो कई समस्याएँ आने लगती हैं। तो वो हमारा संदेश क्या कहता है पुराने लोगों का कि रक्तचाप बढ़ने लगे मत सोचो भाई, सौगंध राम की खाए के तुरंत छोड़ दो चाय। यानी हमने जो है तुरंत चाय जो है छोड़ देना चाहिए। तो जब हम चाय छोड़ देंगे तो जो रक्तचाप हमारा जो बढ़ रहा है, ब्लड प्रेशर जो बढ़ रहा है, वो बढ़ना कम हो जाएगा बढ़ेगा और हमारे शरीर को आराम मिलेगा। ये आप बाहर देख रहे हैं, ये बाजू में ये जो है आपका ब्लड प्रेशर गिनने का जो है मशीन है। हाँ। अब ये देखिए चाय छोड़ देना है। अब चाय की प्याली कैसी होती है देखिए चित्र के माध्यम से, और चाय के बागान जो होते हैं ये कैसे होती हैं। तो ये चाय कब छोड़ देनी है, जब आपको हाई ब्लड प्रेशर बढ़ जाता है तब। अब दूसरा संदेश देखिए, भोजन करके खाइए सौंफ गुड़ और अजवाइन, पत्थर भी पच जाएगा जाने सकल जहान। यानी भोजन करके खाइए सौंफ गुड़ अजवान। तो हमने क्या करना है, भोजन करने के बाद क्या खाना चाहिए, थोड़ी सी सौंफ खाना चाहिए या थोड़ा सा गुड़ खाना चाहिए या थोड़ा सा अजवाइन खाना चाहिए। अजवाइन समझते हैं आप, जिसको अपन जला अपन मराठीत ओवा म्हणतो, ओवा। हाँ, और गुड़ तो आप लोगों ने सबने देखा है, सौंफ कैसा होता है सबने देखा है। मैं आगे आपको उसकी स्लाइड भी दिखा देता हूँ। हाँ, कैसा होता है। पत्थर भी पच जाएगा जाने सकल जहान। यानी अगर खाना खाने के बाद अगर ये आप लोग खाते हैं सौंफ गुड़ अजवान, तो ये साहित्यकार लोग क्या कहते हैं, पत्थर भी पच जाएगा जाने सकल जहान। पत्थर तो पचेगा नहीं, ये उपमा दी हुई है, यानी सब कुछ पच जाएगा। पत्थर तो काफ़ी मजबूत चीज़ होती है, वो तो हम खा ही नहीं सकते, तो पचने की तो बात दूर है। लेकिन यहाँ पत्थर से संदेश क्या है कि अगर आपने कुछ हेवी ऑयली भी खा लिया है तो वो भी जो है इन सौंफ, गुड़ और अजवाइन को खाने के बाद पच जाएगा। जाने सकल जहान, यानी जहान यानी विश्व, सभी को मालूम है कि सौंफ, गुड़, अजवाइन जो है खाना खाने के बाद खाने से खाना पचने में मदद होती है। कई तरफ जो कई लोग जो हैं स्पेशली नॉर्थ इंडिया में, पंजाब, यूपी, बिहार, मध्य प्रदेश, इस तरफ जो है खाना खाने के बाद पान खाने का रिवाज है। तो पान भी खाने से क्या होता है, खाना पचने में मदद मिलती है। तो ये देखिए, अब सौंफ मैंने आपको बताया था कैसी दिखती है, देखिए, हाँ ये देखिए सौंफ आप लोग देख रहे हैं, और ये अजवाइन, ज्याला आपण ओवा म्हणतो। तो सौंफ और अजवाइन के गुण क्या है, खाना पचने में मदद करना। अब संदेश देखिए अगला, भोजन करके जोहिए केवल घंटा डेढ़, पानी इसके बाद पी ये औषधि का पेड़। भोजन करके जोहिए, जोहिए यानी इंतजार करना, हाँ यानी आपने खाना खाने के बाद क्या करना है, पानी नहीं पीना है। और कितने देर के बाद पीना है, लगभग डेढ़ घंटा यानी नब्बे मिनट के बाद पानी पीना है। अब इसका वैज्ञानिक कारण क्या है, देखिए हमारे साहित्यकारों ने, आयुर्वेदाचार्यों ने पुराने ज़माने से इसको पहचाना हुआ है। कैसे कि भाई हम लोग जब खाना खाते हैं तो ये खाना जो है मुंह के द्वारा जो है हमारे स्टमक में पहुंचता है और वहाँ से पचन की क्रिया स्टार्ट होती है। पचन की क्रिया होने के लिए कई पाचक जूस जो हैं उस वक्त तैयार होना शुरू हो जाते हैं। तो अगर हम वो पानी पिएंगे तुरंत खाना खाने के बाद या खाना खाते वक्त या खाना खाने के पहले, कई लोग तो ऐसे होते हैं कि खाना खाने के पहले ही कम से कम 25% पेट जो है पानी से ही भर लेते हैं। तो उससे क्या होगा, ऐसा नहीं करना है आपको। उससे क्या होगा, जो पाचक रस है ना, जो तैयार होता है डाइजेशन के लिए, वो क्या हो जाएगा, उसके कॉन्सेंट्रेशन कम हो जाएगा, हाँ, और वो मंद पड़ जाएगा, जिससे क्या होगा, हमारी पाचन क्रिया जो है, पचने की जो प्रक्रिया है वो धीमी पड़ जाएगी और पचने में, भोजन पचने में समय लगेगा, अपचन वगैरह का भी तकलीफ हो सकती है। तो हमारा साहित्य और आयुर्वेद क्या कहता है, भोजन करके जोहिए केवल घंटा डेढ़, यानी थोड़ा सा आराम करिए, इंतजार करिए, इसके बाद पानी पी, ये औषधि का पेड़, यानी डेढ़ घंटे के बाद अगर आप पानी पीते हो तो ये क्या है, औषधि का पेड़ है। पेड़ है यानी खजाना है। हाँ, यानी मिनिमम बेसिक ये है कि आप खाना खाने के बाद डेढ़ घंटा तक पानी मत पीजिए ताकि आपकी पचन क्रिया जो है अच्छी हो। हाँ, तो ये एक संदेश है। देखिए ये बच्ची कैसी खुशी खुशी पानी पी रही है। हाँ, और पानी पीने का भी एक नियम है। हाँ, हमने जल्दी जल्दी पानी नहीं पीना है, हमने आराम आराम से पहले, सबसे पहला तो क्या होना चाहिए, पानी कैसे पीना चाहिए, बैठकर पानी पिए, आराम से पानी पिए पिए। और हम लोग कैसा होता है ना, जब गर्म दूध पीते हैं तो उसकी चुस्कियाँ लेते हैं, धीरे धीरे पीते हैं ना, या चाय जो है कैसा धीरे धीरे चुस्की लेते पीते हैं, इस तरह पानी भी जो है हमने इसी तरह धीरे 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 पीना चाहिए। तो ये संदेश आपने देखा, सुना। अब अगला संदेश देखिए। दर्द घाव फोड़ा चुभन सूजन चोट पिराई, 20 मिनट चुंबक धरो पिरवा जाई हेराई। यानी यहाँ पे हमारी जो चुंबकीय चिकित्सा पद्धति है उसकी महिमा यहाँ व्यक्त की गई है कि चुंबक जो चिकित्सा पद्धति है ये हमारी सूजन अब सू हो जाती है, यानी कभी आ, मोच हो जाती है चलते चलते, तो उसको दूर करने के लिए कैसे उपयोगी पड़ती है चुंबकीय चिकित्सा पद्धति। देखिए ये व्यक्ति जो है इसके हाथ में ये क्या है, ये चुंबक है। हाँ, तो आपको मालूम है ये चुंबक चिकित्सा पद्धति, चुंबक का उपयोग जो है कई तरह के इलाजों में किया जाता है। जैसे अगर आपको सूजन हुई है, हम्म, मोच आ गई है, दांतों का दर्द है, हाँ, इस तरह की जो ये है उसमें हम लोग इसका उपयोग करते हैं। तो काहे के लिए दर्द, कोई भी दुख हो, आप लोग जो दुख रहा है, घाव हो जाए, फोड़ा हो जाए या चुभन हो, सूज तो और या पैर में या हाथ में या कहीं पे भी सूजन हो जाए, चोट पिराई, तो ये चोट जो है पिराई यानी दर्द होना, ये काफ़ी दुखता है। तो इसके लिए क्या करना है, 20 मिनट चुंबक धरो, धरो यानी पकड़ के रखो चुंबक, हाँ, और जहाँ लगा हुआ है उसके आसपास घुमाइए। तो 20 मिनट चुंबक धरो, पिरवा जाई हेराई। पिरवा यानी जो पीड़ा है, जो दर्द है, जो दुख रहा है आपका, हाँ, वो क्या हो जाएगा, जाई हेराई। हेराई यानी गुम जाना, इधर यानी गुम जाना नहीं हो जाएगा, यानी इधर क्या होगा, दुख चले जाना। यानी हमें क्या करना है, वो जब भी कोई दर्द हो, घाव हो, फोड़ा हो, मोच आ जाए तो उस जगह पे चुंबक घुमाना है। दर्द, घाव, फोड़ा, चुभन, सूजन, चोट पिराई, 20 मिनट चुंबक धरो, पीरवा जाई हेराई। तो चुंबकीय चिकित्सा पद्धति के बारे में इसमें बताया गया है। अभी देखिए मैग्नेटिक थेरापी, हाँ, ये साइंटिफिक ये रिसर्च है। हाँ, ऐसा नहीं कि हमारे जो आयुर्वेदाचार्य थे उन्होंने अपने मन से किया है, हाँ, ऐसा नहीं। अब अगला भाई देखिए, एल्यूमिनियम के पात्र का करता है जो उपयोग, आमंत्रित करता सदा वह 48 रोग। यानी एल्यूमिनियम का जो पात्र होता है, जिसको हम लोग जर्मन भी बोलते हैं, एक सफ़ेद वाला जो होता है ना एल्यूमिनियम, या उसको अपनी शुद्ध गावरान भाषा में अपन जर्मन का भी बोलते हैं। तो हमारा साहित्य या आयुर्वेद क्या कहता है, हमें एल्यूमिनियम के पात्र का यानी बर्तन का उपयोग नहीं करना चाहिए, क्योंकि वह सदा रोग आमंत्रित करता है। रोग वो भी बता रहे हैं कितने, 48 रोग। हाँ, तो हमारे यहाँ पौराणिक काल से बेटा जो है खाना पहले मिट्टी के बर्तनों में बनाया जाता था, उसके बाद धीरे धीरे जो है पीतल के बर्तनों में बनाया जाने लगा। लोहे की भी कढ़ाई हम लोग उपयोग में लाते हैं। आपको मालूम है लोहे की कढ़ाई में खाना बनाने से क्या फ़ायदा होता है? लोहे का जो आयरन है वो खाने में उतरता है। हमारे खाने में हीमोग्लोबिन की मात्रा बढ़ाने के लिए हमें क्या ज़रूरत पड़ती है? आयरन। हाँ, तो हमारा क्या कहता है साहित्य, एल्यूमिनियम के पात्र का करता है जो उपयोग, आमंत्रित करता सदा वह 48 रोग। यानी कोई भी रोग अगर नहीं नज़दीक लाना है तो हमें एल्यूमिनियम के बर्तन का पात्र का उपयोग क्या करना चाहिए, बंद करना चाहिए। उसकी जगह काहे का उपयोग करो आप, तो पीतल का, ब्रास का इसका उपयोग करना चाहिए, लोहे का इसका उपयोग करना चाहिए। तो हमने आज कुछ संदेश देखे, कुछ कहावतें देखी, तो इसका उपयोग आप करिए। हाँ, यानी हम कौन कौन सी देखी हम लोग ने, जैसे एल्यूमिनियम का बर्तन है उसमें खाना मत बनाओ, चुंबकीय चिकित्सा पद्धति के बारे में भी देखी, पानी हमने खाना खाने के कितने देर बाद पीना चाहिए, कम से कम डेढ़ घंटे बाद पीना चाहिए। तो ये सब जानकारी जो है इसको आप लोग आपस में शेयर करिए, इसका उपयोग भी करिए और इसे आगे भी बढ़ाइए। धन्यवाद।